एक रिलेशनशिप में आपका Attitude कितना पॉजिटिव रहेगा इसी बात पर डिपेंड करता है कि पार्टनर आपकी कितनी वैल्यू करेगा। देखो, बहुत सिंपल सी बात बताता हूँ, लेकिन बहुत ध्यान से समझने की कोशिश करना। आप अगर रिलेशनशिप में postive Attitude सही तरीके से दिखाते हो तो पार्टनर का प्यार और अटैचमेंट आपके लिए बढ़ने लगेगा। लेकिन अगर आप गलत तरीके से अपने बिहेवियर को प्रेजेंट करते हो, गलत तरीके से Attitude दिखाते हो, तो पार्टनर आपसे ज़्यादा स्ट्रांग बन जाएगा, आपको और ज़्यादा इग्नोर करने लगेगा। आज के इस वीडियो में इसी बारे में हम बात करने वाले हैं कि क्या तरीका सही है और कौन सा तरीका गलत है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं श्रावण, आप देख रहे हो Skyil. सबसे पहली बात, हम सोचते हैं अगर हम पार्टनर को ये दिखाएंगे कि हम बिजी है तो पार्टनर का प्यार हमारे लिए और ज़्यादा बढ़ेगा, जो कि काफ़ी हद तक सही भी है। लेकिन यहाँ पे हम एक गलती करते हैं कि पार्टनर को काफ़ी ज़्यादा इग्नोर करते हैं कॉन्स्टेंटली, उन्हें ये दिखाने के लिए कि हम बिज़ी हैं, हम बात नहीं कर सकते हैं। जब हम ये देखते हैं कि पार्टनर बार-बार हमसे बातचीत करने की कोशिश कर रहा है और हम उन्हें इग्नोर कर रहे हैं और वो और ज़्यादा कोशिश कर रहा है, तो हम ये और करना चाहते हैं। लेकिन आप एक बात समझना, अगर आप ज़रूरत से ज़्यादा किसी को इग्नोर करते हो तो एक टाइम के बाद वो काफ़ी ज़्यादा इमोशनली स्ट्रांग बन जाएगा। अगर आपको ये लगता है कि ठीक है आप पार्टनर के लिए काफ़ी ज़्यादा अवेलेबल हो, तो आप वहाँ पर पार्टनर के लिए थोड़ा कम अवेलेबल रह सकते हो। इसके लिए आपको पार्टनर को पूरे तरीके से इग्नोर करने की ज़रूरत भी नहीं है। जी हाँ, पूरे तरीके से इग्नोर करने की ज़रूरत भी नहीं है। बस जो टाइम आप उन्हें दे रहे हो उस टाइम को आप थोड़ा कम कर दो। जैसे पार्टनर और आपकी रोज़ एक घंटा बात होती है, लेकिन कभी 20 से 25 मिनट बात करके फ़ोन रख दो। इस तरीके से भी जब हम टाइम को कम करते हैं तो पार्टनर आपको ब्लेम भी नहीं कर सकता, पार्टनर को बुरा भी नहीं लगता है और पार्टनर आपको बहुत ज़्यादा मिस भी करता है। अगर आप कोई काम में बिजी हो, पार्टनर का कॉल आ रहा है, तो पहले तो कोशिश करो कि आप कॉल उठाकर पार्टनर को ये बता दे रहे हो कि अभी मैं बिजी हूँ, हम बाद में बात करते हैं। ये तरीका बेस्ट होता है। मैं जानता हूँ कि इससे रिजल्ट्स बहुत जल्दी नहीं मिलते हैं, पार्टनर को बहुत ज़्यादा फ़र्क इंस्टेंटली नहीं पड़ता है, लेकिन जब कॉन्स्टेंटली आप पार्टनर के सामने ऐसा बिहेवियर बनाते हो कि आप पूरे तरीके से इग्नोर नहीं कर रहे हो, लेकिन पूरा टाइम भी उन्हें नहीं दे रहे हो, तो इससे धीरे-धीरे पार्टनर की अटैचमेंट आपको लेकर बढ़ने लगती है। दूसरी बात, बीच-बीच में कई बार ऐसी सिचुएशन बनाओ कि पार्टनर आपको इम्प्रेस करने की कोशिश करे। जी हाँ, जाने अनजाने में हम पार्टनर को ये महसूस करा देते हैं कि हम उनसे इतना प्यार करते हैं, हम हमारी अटैचमेंट इतनी ज़्यादा है जिस वजह से पार्टनर आपको कभी भी इम्प्रेस करने के बारे में सोचता ही नहीं है, इम्प्रेस करने की कोशिश ही नहीं करता है। लेकिन कभी-कभी आप एक सिंपल सी साइकोलॉजिकल ट्रिक्स को फॉलो कर सकते हो ताकि वो आपको इम्प्रेस करने के बारे में सोचे। मान लीजिए वो कहीं पर जा रहे हैं, इसीलिए वो तैयार हो रहे हैं, तो आप ये कह सकते हो यार ये आउटफिट ना आपके ऊपर उतने अच्छे नहीं लग रहे, मुझे इतने अच्छे नहीं लगे हैं।
जब आप इस तरीके से उनके सामने खुद को प्रेजेंट करोगे कि ये मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, अगर आपको पहनना है तो आप पहन सकते हो। अब इससे क्या होगा, वो अपने आउटफिट्स को चेंज करेंगे, लेकिन अगर वो चेंज कर रहे हैं तो वो आपके बारे में सोचकर चेंज करेंगे कि हाँ आपको अच्छे लगने चाहिए। और ये एक सिंपल सी ट्रिक होती है, यानी कि मान लीजिए अगर आप कहीं पर जा रहे हो और आपने पार्टनर की तारीफ कर दी कि यार आप बहुत ज़्यादा अच्छे लग रहे हो, लेकिन आपके हेयर्स उतने अच्छे नहीं लग रहे हैं, तो ये जो कमी होती है, क्योंकि इंसान का स्वभाव है वो कमियों पर ज़्यादा ध्यान देता है, निगेटिव कॉम्प्लीमेंट्स पर ज़्यादा अट्रैक्ट होता है, इसलिए बीच-बीच में आप ऐसी बातें उनके सामने रख सकते हो ताकि वो कॉन्स्टेंटली अपने आप को आपके सामने बेटर बनाने की कोशिश करे। जी हाँ, एक बात ध्यान में रखना, हर छोटी-छोटी बात पर अगर आप कमियां निकालोगे ये भी गलत है। तो आपको हर छोटी-छोटी बातों पर भी कमियां नहीं निकालनी है, लेकिन बीच-बीच में ऐसे कॉम्प्लीमेंट ज़रूर देने हैं ताकि उन्हें थोड़ा इनकम्प्लीट फील हो और वो आपके सामने खुद को कंप्लीट करने की कोशिश करे। एक गलती जो हम करते हैं, हमेशा तारीफ करते रहते हैं, हमेशा उनके बारे में अच्छा बोलते हैं, कभी भी उन्हें उनकी कमियां फील ही नहीं होने देते हैं। इसीलिए फिर वो धीरे-धीरे आपकी बातों से इम्प्रेस करना बंद कर देते हैं और आपको भी इम्प्रेस करने की कोशिश नहीं करते हैं। बीच-बीच में निगेटिव कॉम्प्लीमेंट्स ज़रूरी है। अगली बात, कभी-कभी उन्हें प्रूफ दो कि लोग आपको अप्रिशिएट करते हैं। देखिए, मैंने ना ये कई बार कहा है कि जैसे आप पार्टनर के सामने प्रेजेंट करोगे कि आसपास के लोग आपको किस तरीके से ट्रीट करते हैं, धीरे-धीरे पार्टनर भी आपको वैसे ही ट्रीट करने लगेगा। अगर आप पार्टनर को ये दिखाते हो कि मेरी बातों पर कोई ट्रस्ट नहीं करता है, ना मेरी फैमिली ट्रस्ट करती है, ना मेरे फ्रेंड्स ट्रस्ट करते हैं, तो इससे क्या होगा, पार्टनर पहले तो आपको समझाने की कोशिश करेगा, लेकिन कुछ टाइम के बाद पार्टनर भी आपके ऊपर ट्रस्ट करने नहीं लगेगा। ये स्वभाव होता है, ये बिहेवियर होता है कि 10 लोग आपको जैसे ट्रीट करेंगे, 11वां इंसान भी आपको वैसे ही ट्रीट करेगा। लेकिन अगर आप पार्टनर को ये दिखाते हो कि लोग मुझे अप्रिशिएट करते हैं, लोग मेरी तारीफ करते हैं, मेरे काम को लेकर, मेरे बिहेवियर को लेकर, जैसे अगर किसी ने आपकी तारीफ कर दी, आपने स्क्रीनशॉट निकाल लिया और उन्हें भेज दिया कि यार देखो ये मैसेजेस पढ़ के तो मेरा दिन ही बन गया, यानी कि आपने पार्टनर को ये प्रूफ दे दिया कि लोग मुझे अप्रिशिएट करते हैं। यह आपको हर बार बिल्कुल भी नहीं करना है, लेकिन कभी-कभी आप पार्टनर को ये फील करा सकते हो ताकि उन्हें ये लगे कि आपकी पर्सनालिटी भी बहुत ज़्यादा पावरफुल है। एक बात आप याद रखना, चाहे प्यार की बात हो, शादी की बात हो, रिलेशनशिप की बात हो, लेकिन अगर आप अपने आप को वीक बनाकर पार्टनर के सामने प्रेजेंट करते हो तो बस कुछ टाइम का प्यार आपको मिलेगा। लेकिन अगर आप चाहते हो कि पार्टनर अंडरस्टैंडिंग दिखाए, रिस्पेक्ट करे, अच्छे से बात करे, तो आपको ये दिखाना ही होगा कि आप बहुत ज़्यादा पावरफुल पर्सनालिटी हो। कमज़ोर बन के रहना, परेशान बन के रहना थोड़े टाइम के बाद आपके लिए ही बहुत ज़्यादा गलत साबित हो सकता है। मन में अभी भी कोई डाउट है, आप डायरेक्टली आप कॉल पे मुझसे डिस्कस कर सकते हो। पेड कंसल्टेशन के लिए आप मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हो nine eight three four two five zero zero nine seven इस नंबर पर। हमारे बीच में कॉल पर जो भी बातें होगी वो कंप्लीटली सेफ और प्राइवेट रहेगी, इसीलिए प्राइवेसी की भी कोई टेंशन मत लीजिए। और हाँ, चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए।